नमस्कार, आप देख रहे हैं Star City News. इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी से सुनील गोयल जी। आइए बात करते हैं कुछ इनके विचारों को लेके। सर, पहले आप अपने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दीजिए।
नमस्कार जी, मेरा नाम Sunil Kumar Goyal है। मैं त्रिनगर क्षेत्र में मेरी पैदाइश हुई है। मैं इस वक्त ज़रूर प्रीतमपुर रह रहा हूँ, लेकिन मेरा निवास स्थान अभी त्रिनगर में ही है और कार्य क्षेत्र सारा त्रिनगर में ही है। इस बार से पहले त्रिनगर मंडल में तीन बार मैं जनरल सेक्रेटरी महामंत्री रहा हूँ। डॉक्टर रामकिशन बसोया जी के साथ सबसे पहले था, फिर सुनील जैन जी के साथ मैं महामंत्री रहा, फिर छबीलदास गर्ग जी के साथ महामंत्री रहा। तीन टर्म्स के अंदर मैं वहाँ पर महामंत्री रहा था और बाकी कई सारी सामाजिक संस्थाओं में मैं जुड़ा हुआ हूँ त्रिनगर से। एक युवा जागृति मंच त्रिनगर है जिसके अंदर मैं महामंत्री हूँ। पिछले 25 सालों से हम वहाँ उस संस्था के द्वारा गरीब कन्याओं की शादियाँ कराते हैं। पिछले दो तीन सालों से कोरोना के बाद वो प्रोग्राम नहीं हो पा रहा। और एक Navdarshi social and blind welfare society है जिसका रामा विहार में हमने एक नेत्रहीन आश्रम बना रखा है। उस आश्रम के अंदर नेत्रहीन बच्चे निःशुल्क आवास और रहने की और खाने पीने की उनकी व्यवस्था है। हम उन बच्चों को कहीं नहीं भेजते हैं, सभी मित्रों के द्वारा वो चलाया जाता है। इसके अलावा एक हनुमान धाम रामनगर नैनीताल के अंदर है, हनुमान सेवा ट्रस्ट में, उसमें पहले मैं फाउंडर राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष था, अभी उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी मेरे पास है। उसके अंदर भी बहुत बड़ा मंदिर है और सेवा कार्य वहाँ पर करे जाते हैं रामनगर नैनीताल के अंदर। वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी में सहकारिता प्रकोष्ठ में सह संयोजक हूँ मैं दिल्ली प्रदेश के अंदर।
सुनील जी, मेरा आपसे सवाल है, जैसे कि पूरे भारतवर्ष में जैसे कि पचहत्तरवां अमृत महोत्सव को जगह जगह जो झंडे की एक मुहिम चलाई जा रही है सर, इस मुहिम में आपकी कितनी भागीदारी?
देखिए, बड़ा गर्व का विषय है कि आज हम पिचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस अमृत महोत्सव के रूप में मना रहे हैं। साथ में हम सब लोग इस बात के साक्षी हैं। ये हमारे लिए बड़ा गर्व का विषय है। आज़ादी के समय में हम लोग नहीं थे, आज हम उस महोत्सव को मनाकर वही गर्व महसूस करते हैं। हर जो हमारे प्रिय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने हमें आह्वान किया है कि घर घर तिरंगा झंडा बारह तारीख से पंद्रह तारीख तक लगे। आजकल हम उस मिशन में लगे हुए हैं, हर व्यक्ति तक झंडा पहुंचा रहे हैं। जो लोग झंडा नहीं खरीद सकते उसको निःशुल्क दिया जा रहा है। हर व्यक्ति से कोशिश करी जा रही है, प्रयास किया जा रहा है, बिना इस बात की चिंता करे वो किस विचारधारा का है, कौन सी पार्टी से संबंधित है, क्योंकि यहाँ जब देश प्रेम की बात आती है तो राजनीति नहीं आती। देश प्रेम सभी राजनीतिकों के लिए सर्वप्रथम है। इसलिए हम इस बात की बिना परवाह करें कि कोई घर कांग्रेसी का है या आप पार्टी का या किसी और का है, हर घर में हम चाह रहे हैं कि इस बार तिरंगा लहराए।
सर, भारत के भी जितने प्रथम दलित समाज से द्रौपदी मुर्मू जी राष्ट्रपति बने गए हैं, कैसा लग रहा है आपको?
देखिए, ये भारतवर्ष में ही संभव है, भारतवर्ष के लोकतंत्र में ही संभव है कि एक आदिवासी महिला जिसने अपना जीवन बहुत नीचे से करा है, ज़मीनी स्तर से, वो एक राष्ट्रपति के उच्च पद पर आज आसीन हुई है और ये संभव हो पाया है हमारे नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री के प्रयासों से, जिन्होंने हमेशा ही ऐसे चुन चुन के लाए हैं। ये कोई पहला एग्जाम्पल हमारे लिए नहीं है, चाहे हमें किसी स्टेट का मुख्यमंत्री बनाना हो, कहीं का राज्यपाल बनाना हो, कोई राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति लाना हो, वो ऐसे ऐसे चुन चुन के लोगों को लाते हैं जो बहुत ही ज़्यादा ईमानदार होते हैं, बहुत ही नीचे स्तर से जिन्होंने काम करा होता है, ड्राइंग रूम में बैठकर जिन्होंने योजनाएँ नहीं बना रखी होती। इससे पहले जो सरकारें चली हैं उन्होंने ड्राइंग रूम के एसी रूमों में बैठकर अपनी योजनाएँ बनाई हैं, जिससे कि गरीब व्यक्ति तक वो योजनाएँ आज तक नहीं पहुँच पाई।
सर, दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता जी लगातार आबकारी नीति को लेके भी उठा रहे हैं आज केजरीवाल सरकार की नीतियों को लेके, और एक तरफ केजरीवाल सरकार कहती है कि हमने दिल्ली में पानी, बिजली, शिक्षा पे हम काम कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, मैं आपको बता दूं, जो हमारे इस वक्त दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष हैं आदरणीय आदेश गुप्ता जी, बहुत ही सुलझे हुए व्यक्ति हैं। इससे पहले वो महापौर रहे हुए हैं, उन्हें एक एक चीज़ का पता है, अंदर सरकार के अंदर होने वाली कमियों तक भाई उनको पता है। वो जो भी बात कहते हैं उसके पीछे कोई ठोस कारण होता है। कभी भी कोई राजनीतिक बात वो नहीं कहते कि सिर्फ राजनीति करने के लिए कह रहे हैं, राजनीतिक विरोध करने के लिए कह रहे हैं। उन्होंने जो आबकारी नीति का मामला उठाया था बहुत ही गंभीरता से उठाया था, उस बात को बहुत ही लाइटली लिया केजरीवाल जी ने, और आज उसका परिणाम आप देख रहे हैं कि कोर्ट तक भी उसके लिए बारे में कह रहे हैं कि वो गलत था।
जी।
आज जब उस विषय के अंदर कोर्ट ने उन्हें फटकार लगाई है और सीबीआई इंक्वायरी चालू हुई है, उसके डर से, भय से उन्होंने वो आबकारी नीति वापस ली है। इससे साबित होता है कि हमारे दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष आदेश गुप्ता जी के लगाए हुए सभी आरोप बिल्कुल सही थे।
सुनील जी, जीएसटी के बढ़ते दामों पे भी कहीं ना कहीं व्यापार पे या आम जनता का जो रोजाना का खाने कमाने की जो जरिया है उस पर भी कहीं ना कहीं आज महंगाई का जो दौर झेल रही है जनता, इस पे क्या बोलेंगे आप सर?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आज के दौर में महंगाई चरम सीमा पर है, पर इसका कारण सरकार की नीतियाँ नहीं हैं। आप अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार को उठा के देखिए, पूरे अंतर्राष्ट्रीय, पूरे विश्व के अंदर महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है और सब देश इसका मुकाबला नहीं कर पा रहे। वहाँ की इकनॉमी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। हमें बड़ा गर्व का विषय है कि हमारे पास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसा दूरदर्शी व्यक्ति है, जो इस बातों को बहुत पहले ही उन्होंने भांप लिया था कि आने वाले समय में अर्थव्यवस्था की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होनी है, जिसकी वजह से उन्होंने देसी व्यक्ति पे शुरू से ही जोर दिया था। आज की डेट पे हमारा आयात दिन पर दिन घट रहा है और निर्यात बढ़ रहा है। इससे हमारी देश की इंटरनल पोजीशन बहुत स्ट्रॉन्ग हो रही है और ये जो महंगाई की बात है, हम इससे भी बहुत जल्दी निजात पा लेंगे। सरकार अपनी नीतियों पे काम कर रही है। आने वाले वक्त के अंदर इस महंगाई को आप देखेंगे बहुत दूर हो गई है, बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी और देशों से हमारे देश की हालत फिर भी बहुत ज़्यादा अच्छी है।
मगर सर कहीं ना कहीं इससे आम जनता जो है उस उनकी कमर टूट रही है, वो कहीं ना कहीं वो गरीब है, गरीब ही है आज, उसके लिए कभी सरकार ने कभी सोचा इन चीज़ों के लिए?
देखिए, मैं मानता हूँ आज की डेट पे मिडिल क्लास बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा दुखी है, व्यापारों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। परंतु आप ये सोचिए कि जब हम किसी मिशन को लेके काम करते हैं तो मिशन बहुत लंबा होता है। एक गंभीर बीमारी हमारे भारतवर्ष के अंदर थी पिछले सत्तर वर्षों से, उस गंभीर बीमारी को हटाने के लिए इलाज भी थोड़ा सा लंबा चलेगा।
हाँ जी।
हो सकता है उस लंबे इलाज में हर एक को परेशानी आती है। कोई मरीज़ होता है जब वो इलाज चलता है तो उसको थोड़ी सी परेशानी आती है, कई बार दवाइयों का इफेक्ट भी आता है।
आपके सर जो सोशल एक्टिविटी है राजनीति से या उसके अलावा सामाजिक तौर पे क्या क्या काम कर रहे हैं आप?
देखिए, एक हमारा लायंस क्लब दिल्ली एक्टिव है, जो लायंस क्लब इंटरनेशनल डिस्ट्रिक्ट तीन सौ इक्कीस ए टू के अंतर्गत आता है। उसके अध्यक्ष इस वक्त वर्तमान में डॉक्टर अमित महेश्वरी हैं, जो एक बहुत बड़े विश्व प्रसिद्ध मोटिवेटर हैं। और इससे पहले हमारे अध्यक्ष एडवोकेट योगेश अग्रवाल जी थे, जो अभी रीजन चेयरपर्सन हैं। उससे पहले मैं उसका फाउंडर प्रेसिडेंट था। अभी मेरे पास डिस्ट्रिक्ट के अंदर जिम्मेदारी है कैबिनेट सेक्रेटरी कोऑर्डिनेटर की। लायंस क्लब इंटरनेशनल के थ्रू हम सभी जितने भी ज़रूरतमंद लोग होते हैं उनकी मदद करने की पूर्ण कोशिश करते हैं। हम चाहते हैं कि हर व्यक्ति तक, छोर पे आखिरी जो व्यक्ति खड़ा हुआ है उस तक वो सुविधाएं पहुँचें। अगर परमात्मा ने हमें कुछ ज़्यादा दिया है तो हमें उसे आगे लोगों को बांटना चाहिए। इसी प्रयास के साथ हम इस संस्था के थ्रू सेवा कार्य में लगे रहते हैं।
सुनील गोयल जी, मेरा आपसे सवाल है, जैसे कि भारतीय जनता पार्टी की सत्ताईस साल का वनवास दिल्ली में तो हो चुका है, सरकार नहीं बन पा रही है, इसका सबसे मुख्य कारण क्या मानते हैं?
देखिए, आजकल आप देख रहे हैं कि हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में भी ये चल रहा है मुफ्त का। दिल्ली जैसे शहर के अंदर एक विशेष प्रकार की कोई आबादी नहीं रहती जिसकी विशेष सोच हो। यहाँ सभी स्टेटों के आए हुए आसपास के लोग रहते हैं, मिली-जुली प्रतिक्रिया होती है, मिली-जुली लोगों का स्वभाव और व्यवहार होता है। इसकी वजह से वह लोग कई बार इन लोभ लालच में कहें या सरकार की झूठा प्रलोभन नीति नीतियाँ कहें, इन नीतियों के लालच में वो आ जाता है। इसी वजह से आप पार्टी पिछले दस सालों से, सात आठ सालों से या उससे एक डेढ़ साल पहले आप लगा लें जो इन्होंने शासन करा है, जनता का शोषण कर रही है।
जी।
अब जनता धीरे धीरे समझ गई है कि इन नीतियों से देश का भला नहीं हो रहा, देश का नुकसान हो रहा है। इसलिए अब आने वाले समय में आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार दिल्ली में ज़रूर बनेगी।
मगर आप सर ये आठ साल की बात कर रहे हैं, इससे पहले कांग्रेस का शासन भी रहा, क्या भाजपा में ऐसा कोई चेहरा नहीं है सीएम या कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी मानते हैं आप इस चीज़ के लिए?
देखिए, ऐसा नहीं है, दिल्ली के अंदर बहुत बड़े बड़े चेहरे हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन, विजय गोयल जी, आदेश गुप्ता जी, साहब सिंह वर्मा जी के सुपुत्र प्रवेश वर्मा जी, कई ऐसे नाम हैं जिन्हें आप लेंगे, और भी बहुत नाम हैं जो मुख्यमंत्री के प्रबल दावेदार हैं और दिल्ली के अंदर उनका बहुत पर्याप्त अनुभव है।
परवेश वर्मा।
परंतु कई बार क्या होता है कि हम उस लक्ष्य तक पहुंचने में कामयाब नहीं हो पाते जो हमारा लक्ष्य है। इसका मतलब हार नहीं होता, व्यक्ति हर बार नहीं जीतता, कई बार आदमी को हार मिलती है। और मैं विश्वास करता हूं कि इस बार दिल्ली की जनता समझ गई है और प्रबल बहुमत से भारतीय जनता पार्टी को विजयी बनाएगी और आप देखेंगे दिल्ली को बहुत बढ़िया मुख्यमंत्री मिल जाएगा।
सुनील जी, अब एमसीडी चुनाव होने थे जो कहीं ना कहीं भंग हो चुके हैं, क्या लगता है चुनाव कब तक हो सकते हैं और आने वाले जो परिणाम हैं क्या देखने को मिल रहे हैं दिल्ली में?
देखिए, एमसीडी चुनाव के अंदर आपको अभी दिसंबर तक उम्मीद है कि सारी प्रक्रिया पूरी हो जाएंगी और दिसंबर के बाद, दिसंबर में या नेक्स्ट ईयर जनवरी फरवरी में चुनाव बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ रही थी, एमसीडी में भारतीय जनता पार्टी को बदनाम किया गया दिल्ली सरकार के द्वारा। दिल्ली सरकार ने उसके फंड रोक लिए। जो जो भी हमारे कर्मचारी थे निगम पार्षद के कहने पर काम नहीं करते थे, विधायक उनको अपनी मनमानी कराता था, विधायक उनके पास जोर ज़बरदस्ती करता था, उनको धमकाता था, जिसकी वजह से हमारे निगम पार्षद अपनी पर्याप्त सेवाएं जनता को नहीं दे पा रहे थे। उनके जितने भी कर्मचारी थे, आप पार्टी के कार्यकर्ता द्वारा, विधायकों के द्वारा रिश्वत मांगी जाती थी और बदनाम एमसीडी को करा जाता था। और इसलिए बार बार हमारे अनुरोध करने के बाद भी वहाँ तक कोई सुनवाई नहीं होती थी। हम इसके बाद हमने हमारे जितने भी निगम पार्षद, उन्होंने पार्षद हमारे सांसद फंडों से बहुत काम कराया अपने क्षेत्रों के अंदर। उन्हें अपना फंड नहीं मिल पाया तो उन्होंने सांसद फंड से काम कराया और उस फंड से बहुत काम हुआ है। और आने वाले समय में हम देखेंगे निगम के अंदर ही बहुमत से जीत होगी। हमारे सभी प्रत्याशी निगम में बहुत अधिक मात्रा में जीत कराएंगे।
सुनील जी, जैसे कि आप कह रहे हैं कि एमसीडी को जो दिल्ली सरकार फंड नहीं देती, आपस में एक दूसरे पे कीचड़ उछालने वाली बात हो रही है, मगर इस पे कहीं ना कहीं जो कर्मचारी छः छः महीने पे जो स्ट्राइक पे जाते हैं उनका जिम्मेदार कौन होता है?
देखिए, जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सच है। और अब जो एमसीडी का नया प्रारूप बन के आएगा, आप देखेंगे उसमें बहुत सारी इस तरह की परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। सेंट्रल गवर्नमेंट अब शायद ऐसा करने जा रही है, जितनी मुझे जानकारी है या जो मैं समझता हूँ ऐसा होना चाहिए। आने वाले समय में केंद्र से एमसीडी को सीधा फंड मिलेगा। दिल्ली सरकार की भूमिका बहुत कम होने जा रही है, क्योंकि दिल्ली सरकार ने अपनी जितनी भी ताकत है उसका दुरुपयोग करा है। उस दुरुपयोग को रोकने के लिए आने वाले समय में आप देखेंगे एमसीडी बहुत ताकत के साथ आएगी और जनता की सेवा करेगी।
सर, त्रिनगर आपकी विधानसभा है, क्या क्या बेसिक वहाँ की समस्याएं, क्या हालात हैं वहाँ के आज के?
देखिए, त्रिनगर विधानसभा एक बहुत बड़ी विधानसभा है, जिसके अंदर त्रिनगर, रामपुरा, शकूरपुर, रानीबाग, प्रीतमपुरा, कोहाट एनक्लेव, प्रीतमपुरे में जो सभी है, कोहाट एनक्लेव, कपिल विहार और ये सब आते हैं। और इन सब की अधिकतर आवश्यकताएं हमारे निगम पार्षदों के द्वारा पूरी गई है। त्रिनगर के अंदर हमारे निगम पार्षद, निगम पार्षदा मिसेस संजय शर्मा, मंजू संजय शर्मा जी थी। और उससे पहले कोहाट के अंदर हमारे तिलक राम गुप्ता जी निगम पार्षद थे। अभी आ, आप देखेंगे कि और इस वक्त कोहाट में हमारी बेनीवाल मैम है, वो पार्षद थी। सभी पार्षदों ने बहुत अच्छा काम करा है। जिन जगह पे जैसे रामपुरे के अंदर हमारा पार्षद नहीं था, तो आप देखेंगे रामपुर क्षेत्र में कुछ भी काम नहीं हुआ। मैं आपको किसी पार्टी पे आरोप नहीं लगा रही है, ये एक ना बहुत, जब एक पार्टी का निगम पार्षद भी उस भी सेम पार्टी का और विधायक भी सेम पार्टी का, निगम पार्षद के पास काम करने लायक कुछ बचता ही नहीं है। विधायक उसको काम नहीं करने देता। विधायक हमेशा ये मान के चलता है कि अगर इसने काम कर दिया और इसकी तरक्की हो गई तो यह आने वाले समय में विधायक की टिकट मांगेगा, इसलिए उसको काम करने नहीं दिया जाता निगम पार्षद को। हमारे दोनों निगम पार्षद ने त्रिनगर से बहुत अच्छा काम करा। विपरीत परिस्थितियों में, परिस्थितियाँ बिल्कुल उनके अनुकूल नहीं थी, उसके बावजूद उन्होंने बहुत अच्छा काम करा। मैं आशा करता हूँ आने वाले टाइम में हमारी चारों निगम पार्षद जीत कर आएंगे और त्रिनगर विधानसभा में बहुत बढ़िया काम करेंगे।
और एक कोई छोटा सा कोई मैसेज देना चाहेंगे सुनील गोयल जी आप?
देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, अनुशासन प्रिय हूँ, अनुशासन में रहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप पार्टी के कार्यकर्ता, उनके विधायक, उनकी सरकार, उनके मुख्यमंत्री भी अनुशासन में रहें। अक्सर उनके यहाँ से अनुशासन की बहुत कमी देखी जाती है। वो कई बार ऐसा देखा गया है कि वो बहुत से लोगों का काम सिर्फ इसलिए नहीं कराते हैं, ये बीजेपी वाले हैं या बीजेपी की मानसिकता रखते हैं या बीजेपी को वोट देते हैं। ये ना सोचें। जब भी कोई निगम पार्षद या विधायक बन जाता है तो वो जनता का बनता है, सभी जनता को अपना समझे, किसी भी व्यक्ति को किसी पार्टी विशेष का ना समझे।
जी
मैं यही अनुरोध करूंगा कि आने वाले समय में जो आप लोगों ने गलतियां करी हैं वो आप आगे ना दोहराएं।
धन्यवाद सर, समय दिया आपने।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो यह हमारी सीधी बात सुनील गोयल जी से स्टार सिटी के साथ मैं Jitender Gupta.